नमस्कार, bhavishyavani में आपका स्वागत है। रोज की तरह एक बार फिर मैं हाजिर हूं आपका भविष्य, आपके राशि का भविष्य बताने के लिए। आज चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि और शुक्रवार का दिन है। चतुर्थी तिथि आज दोपहर एक बजकर बारह मिनट तक रहेगी। आज चैत्र नवरात्र का चौथा दिन है। आज देर रात दो बजकर बारह मिनट तक सौभाग्य योग रहेगा। साथ ही आज रात बारह बजकर इक्यावन मिनट तक रोहिणी नक्षत्र रहेगा। इसके अलावा आज वैनायकी श्री गणेश चतुर्थी व्रत है। आगे हम इसी पर विस्तृत चर्चा करेंगे। दोस्तों, आप जानते हैं कि सही वक्त पर किया गया काम हमेशा सही फल देता है। ज्योतिष गणित पक्ष ने आकाशीय पिंडों के बीच बहने वाली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड के मूवमेंट को कैलकुलेट करके ये जान लिया है कि किस समय कौन सा काम करना अच्छा होगा। आज हम सबसे पहले बात करेंगे मुकदमा दायर करने या अपनी बात रखने के योग की, यानी कि याई जैद योग की। तो बता दूं कि आज ये योग नहीं बन रहा है। अब ये योग 14 अप्रैल की रात एक बजकर पैंतीस मिनट से अगली सुबह पाँच बजकर उनतालीस मिनट तक रहेगा। और इसके बाद बात करते हैं सर्वार्थ सिद्धि योग, यानी कि सारे काम बनाने वाले योग की। तो बता दूं कि आज यह योग नहीं बन रहा है। अब यह योग 15 अप्रैल की देर रात तीन बजकर छः मिनट से अगली सुबह पाँच बजकर अड़तीस मिनट तक रहेगा। इस क्रम में आइए अब चर्चा करते हैं आज के शुभ मुहूर्त यानी कि फेवरेबल टाइम की। अगर आप किसी को प्रपोज करना चाहते हैं तो उसके लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त कल यानी कि 13 अप्रैल की सुबह पाँच बजकर अट्ठावन मिनट से दोपहर दो बजकर नौ मिनट तक रहेगा। नया बिजनेस शुरू करने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त 25 अप्रैल की सुबह पाँच बजकर छियालीस मिनट से दोपहर पहले ग्यारह बजकर एक मिनट तक रहेगा। कंस्ट्रक्शन शुरू कराने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब ये मुहूर्त कल यानी कि 13 अप्रैल की दोपहर पहले ग्यारह बजकर उनचास मिनट से दोपहर बारह बजकर चवालीस मिनट तक और एक बार फिर दोपहर दो बजकर नौ मिनट से रात नौ बजकर एक मिनट तक रहेगा। किसी इंडस्ट्रियल इंस्टीट्यूशन में लेन देन करने के लिए आज अच्छा मुहूर्त दोपहर एक बजकर बयालीस मिनट से शाम सात बजकर सत्रह मिनट तक और एक बार फिर रात नौ बजकर छत्तीस मिनट से देर रात एक बजकर दो मिनट तक रहेगा। सीजेरियन ऑपरेशन कराने के लिए आज अच्छा मुहूर्त दोपहर एक बजकर बारह मिनट से शाम छः बजकर सैंतालीस मिनट तक और एक बार फिर रात नौ बजकर छः मिनट से देर रात तीन बजकर ग्यारह मिनट तक रहेगा।
जॉब ज्वाइन करने के लिए आज अच्छा मुहूर्त दोपहर एक बजकर बारह मिनट से शाम छः बजकर सैंतालीस मिनट तक और एक बार फिर रात नौ बजकर छः मिनट से रात बारह बजकर बत्तीस मिनट तक रहेगा। मेडिकल ट्रीटमेंट शुरू कराने के लिए अब अच्छा मुहूर्त कल यानी कि तेरह अप्रैल की सुबह पाँच बजकर अट्ठावन मिनट से सुबह नौ बजकर चौंतीस मिनट तक और एक बार फिर दोपहर पहले ग्यारह बजकर उनचास मिनट से दोपहर बारह बजकर चार मिनट तक रहेगा। और अब बात आती है अशुभ समय की। आकाश में कभी-कभी ग्रहों की मिलीजुली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड कुछ क्षणों के लिए नेगेटिव हो जाती है। इस अशुभ क्रांति साम्य से एक नेगेटिव स्पार्क पैदा होता है। इससे चारों तरफ नेगेटिविटी फैल जाती है। इस समय में कोई भी शुभ कार्य करने से सफलता नहीं मिलती। आज रात आठ बजकर दस मिनट पर अशुभ समय रहेगा। वैसे तो इससे सभी राशियां प्रभावित होंगी, लेकिन वृष, वृश्चिक, मकर और कुंभ राशियां विशेष रूप से प्रभावित होंगी। ध्यान रहे, इस समय के बारह मिनट पहले और बारह मिनट बाद तक कोई भी शुभ कार्य नहीं करना चाहिए। इसके साथ ही एक बात और बता दूं कि काम शुरू करते वक्त राहुकाल का ध्यान रखना बेहद जरूरी है। राहुकाल के दौरान कोई काम शुरू नहीं करना चाहिए। अगर कोई काम पहले से चल रहा है तो उसे जारी रख सकते हैं। आज दिल्ली में राहुकाल होगा सुबह दस बजकर छियालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर बाईस मिनट तक। मुंबई दोपहर पहले ग्यारह बजकर छः मिनट से दोपहर बारह बजकर उनतालीस मिनट तक। चंडीगढ़ सुबह दस बजकर सैंतालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर तेईस मिनट तक। लखनऊ सुबह दस बजकर बत्तीस मिनट से दोपहर बारह बजकर सात मिनट तक। भोपाल सुबह दस बजकर छियालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर इक्कीस मिनट तक। कोलकाता सुबह दस बजकर तीन मिनट से दोपहर पहले ग्यारह बजकर सैंतीस मिनट तक। अहमदाबाद दोपहर पहले ग्यारह बजकर पाँच मिनट से दोपहर बारह बजकर चालीस मिनट तक और चेन्नई में राहुकाल होगा आज सुबह दस बजकर सैंतीस मिनट से दोपहर बारह बजकर दस मिनट तक। ये था कुछ शहरों का राहुकाल। और अब आज की यात्रा की शुभ दिशा क्या है, तो आज वो शुभ दिशा है दक्षिण पूर्व। और आइए अब शुरू करते हैं सिलसिला राशिफल का। सबसे पहले बात रोज की तरह आज भी मेष राशि की। मेष राशि वालों, आज आपका दिन फेवरेबल रहेगा। इस राशि के इंजीनियर्स के लिए आज का दिन फायदा देने वाला है। करियर में उतार चढ़ाव से आप परेशान हो सकते हैं, लेकिन किसी अनुभवी सीनियर की मदद से आपको थोड़ी राहत मिलेगी। आज घर में बच्चों के साथ आपका अच्छा टाइम बीतेगा। माता-पिता बच्चों को कोई अच्छी सलाह भी दे सकते हैं। छात्रों को आज ऑनलाइन कुछ नया सीखने को मिलेगा। माँ दुर्गा को पान का पत्ता चढ़ाएं, आपकी पारिवारिक परेशानियां दूर होंगी। आज के लिए आपका लकी कलर है रेड और लकी नंबर है दो।
वृष राशि वालों, आज आपका दिन अच्छा रहेगा। इस राशि की महिलाओं के लिए आज का दिन बहुत ही खास है। अपना समय शॉपिंग में बिता सकते हैं। नौकरी की तलाश कर रहे लोगों को आज किसी मल्टीनेशनल कंपनी से जॉब की कॉल आ सकती है। दाम्पत्य जीवन में आज मधुरता बनी रहेगी। आज आपके पास बिजनेस को आगे बढ़ाने का अच्छा मौका है। कंपटीशन की तैयारी कर रहे छात्रों की को तैयारी जारी रखनी चाहिए। दोस्तों की सलाह आज आपके बहुत काम आएगी। माँ कूष्मांडा को इलायची अर्पित करें, जीवन में खुशियों की प्राप्ति होगी। आज के लिए आपका लकी कलर है ग्रीन और लकी नंबर है आठ। मिथुन राशि वालों, आज आपका दिन शानदार रहेगा। व्यापार के मामलों में आपके पार्टनर से अनबन हो सकती है। बेहतर होगा संयमित रहें। किसी बुजुर्ग महिला की सेवा का अवसर मिलेगा, इसे आप सौभाग्य के रूप में समझें। हर तरह के काम निपटाने के लिए तैयार रहें। आपको सोचे हुए कामों से फायदा हो सकता है। कोशिश करें, सफलता मिल सकती है। अपनी स्थिति और योग्यता के हिसाब से ही काम करें। माँ दुर्गा को इलायची चढ़ाएं, आपकी मेहनत रंग लाएगी। आज के लिए आपका लकी कलर है ऑरेंज और लकी नंबर है चार। कर्क राशि वालों, आज आपका दिन सामान्य रहेगा। आप परिवार वालों के साथ समय बिताएंगे। घर में खुशी का माहौल बना रहेगा। आपकी कड़ी मेहनत से लोग प्रभावित होंगे और आपका अनुसरण करेंगे। आज आप ऑफिस के किसी काम में उलझे रहेंगे। इस राशि के स्टूडेंट्स कॉलेज में कुछ नया सीखेंगे और पढ़ाई की तरफ झुकाव बढ़ेगा। रोज की अपेक्षा आज व्यापार में अच्छा मुनाफा होगा। आर्थिक पक्ष पहले से मजबूत रहेगा। स्वास्थ्य फिट रखने के लिए ताजे फल खाएं, फायदा मिलेगा। छात्रों के लिए दिन ठीक रहेगा। मां कूष्मांडा को पुष्प अर्पित करें, स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं से छुटकारा मिलेगा। आज के लिए आपका लकी कलर है पर्पल और लकी नंबर है तीन। सिंह राशि वालों, आज आपका दिन बढ़िया रहने वाला है। राजनीति से जुड़े लोगों के लिए दिन अच्छा है। समाज के हित में किए गए कामों की तारीफ हो सकती है। आज आपको उच्चाधिकारी के सामने बात रखने पर पॉजिटिव रिस्पांस मिलेगा। आज रोजगार में नई उपलब्धि मिलने के योग हैं। बिजनेस में आपको फायदा हो सकता है। घरेलू जरूरत की चीज़ों की खरीदारी करेंगे। आपका लेन देन भी थोड़ा ज़्यादा हो सकता है। आज किसी खास व्यक्ति का सहयोग आपको मिलेगा। माँ दुर्गा की आरती करें, आपकी आमदनी में बढ़ोतरी होगी। आज के लिए आपका लकी कलर है वायलेट और लकी नंबर है पाँच।
कन्या राशि वालों, आज आपका दिन मिला जुला रहेगा। आपको मेहनत का फल जरूर मिलेगा। कई दिनों से चल रही कड़ी मेहनत आज आपको सफल बना सकती है। आज आपको कोई बड़ी जिम्मेदारी मिलेगी जिसे आप बखूबी निभाएंगे। आज किसी काम को पूरा करने के लिए आसपास के कई लोग आपको सलाह देंगे। इससे दूसरों की गलती से भी आप सुरक्षित रहेंगे। जीवन साथी पर भरोसा बनाए रखें, रिश्ते मजबूत होंगे। सेहत के लिहाज से आप ठीक रहेंगे। पारिवारिक समस्या दूर होगी। घर में खुशहाली बनी रहेगी। माँ कूष्मांडा के आगे माथा टेकें, कारोबार में बरकत होगी। आज के लिए आपका लकी कलर है व्हाइट और लकी नंबर है दो। तुला राशि वालों, आज आपका दिन बेहतरीन रहेगा। आज कोई बुजुर्ग या वरिष्ठ व्यक्ति आपको सही सलाह दे सकता है। आज आपको पुरानी बातें भी याद आ सकती हैं। आज व्यापारिक मामले में आपकी व्यस्तता बढ़ेगी। आपकी आर्थिक स्थिति पहले से सामान्य होगी। अपनी गलतियों से सीखकर आगे बढ़ने की प्रेरणा आपको मिलेगी। किसी दूसरे की नकल न करें, अपने आप पर विश्वास करें। माँ कूष्मांडा के सामने घी का दीपक जलाइए। जीवन में दूसरे लोगों का सहयोग मिलता रहेगा। आज के लिए आपका लकी कलर है ब्राउन और लकी नंबर है नाइन। वृश्चिक राशि वालों, आज आपका दिन ठीक ठाक रहेगा। इस राशि की महिलाएं जो घर पर ही कोई बिजनेस करने की सोच रही थी, उनके लिए आज का दिन अच्छा है। किसी भी काम को करने में जल्दबाजी न करें, अन्यथा वो काम दोबारा करना पड़ सकता है। अपने बिजी शेड्यूल से थोड़ा समय ईश्वर की आराधना के लिए निकालें, मन शांत रहेगा। अपने जीवन साथी को किसी मामूली बात पर डांटने की बजाय विनम्रता से समझाएं, जिससे अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी। आप अपने व्यवहार को निखारने की कोशिश करेंगे। माँ दुर्गा का ध्यान करें, सेहत अच्छी बनी रहेगी। आज के लिए आपका लकी कलर है पीच और लकी नंबर है एक। धनु राशि वालों, आज आप लोगों को अपनी योजनाओं से सहमत कर लेंगे। अगर आप नई ज़मीन लेने का प्लान बना रहे हैं तो घर के बड़ों की राय जरूर ले लें। इस राशि के स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन संतोषजनक रहेगा। कुछ नया सीखने को मिलेगा। लवमेट अपने साथी से अपने दिल की बात शेयर करेंगे, इससे रिश्ते में मधुरता बढ़ेगी। शाम को परिवार के साथ किसी जरूरी मामले पर बात होगी, जहां आप खुलकर अपनी राय रखेंगे। आप किसी नई तकनीक को सीखने की भी कोशिश करेंगे। माँ कूष्मांडा को किसी मीठी चीज़ का भोग लगाएं, आपको किस्मत का सहयोग मिलेगा। आज के लिए आपका लकी कलर है ब्लैक और लकी नंबर है नाइन। मकर राशि वालों, आज आपका दिन आपके लिए फेवरेबल रहेगा। लोगों के विचार और आपके बारे में बोली गई बातों के कारण आप मन ही मन परेशान हो सकते हैं।
इस राशि के स्टूडेंट्स आज अपनी पढ़ाई को लेकर उत्साहित होंगे और ज़्यादा समय पढ़ाई में बीतेगा। ये देखकर आपके घर वालों को भी खुशी होगी। इस राशि के टेक्सटाइल व्यापारी वर्ग को आज अचानक से कोई बड़ा फायदा हो सकता है। आर्थिक पक्ष पहले से मजबूत बना रहेगा। माँ दुर्गा को लाल चुनरी चढ़ाइए, समाज के लोगों में आपका सम्मान बढ़ेगा। आज के लिए आपका लकी कलर है मैजेंटा और लकी नंबर है सेवन। कुंभ राशि वालों, आज आपका दिन फेवरेबल रहेगा। ऑफिस में कार्यशीलता के लिए आपको सम्मानित किया जा सकता है। आज आपके तय किए गए काम से पूरे होते हुए, काम पूरे होते हुए, समय से पहले पूरे होते हुए नजर आएंगे। साथ ही आज कुछ काम वक्त से पहले पूरे करने की वजह से खुद के लिए एक प्रसन्नता हासिल होगी। दोस्ती में चल रही अनबन को ख़त्म करने के लिए आप दोस्ती का हाथ बढ़ा सकते हैं। आपको किसी महिला मित्र का सहयोग मिलेगा। आपकी सकारात्मक सोच आपको लाभ दिलाएगी। माँ दुर्गा को लौंग अर्पित करें, आपके सभी रुके हुए काम बनेंगे। आज के लिए आपका लकी कलर है पिंक और लकी नंबर है सिक्स। मीन राशि वालों, आज आप अपने खर्चे पर कंट्रोल करने की कोशिश करेंगे। आज आप धार्मिक कार्यों में रुचि लेंगे। इस राशि के स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन थोड़ा सामान्य रहेगा। करियर संबंधी चुनाव आपको थोड़ी परेशानी में डाल सकता है, लेकिन सही पॉइंट का चुनाव करना बेहतर रहेगा। माता-पिता से आशीर्वाद लेने से आपकी सभी परेशानियों से आपको राहत मिल जाएगी। सेहत अच्छी रहेगी। साथ ही किसी धार्मिक आयोजन का हिस्सा भी बनेंगे। माँ कूष्मांडा के आगे हाथ जोड़ें, रुके हुए काम पूरे होंगे। आज के लिए आपका लकी कलर है येलो और लकी नंबर है तीन। और अब बात उनकी जिनका आज जन्मदिन है। जिनका आज जन्मदिन है वो आज ब्राह्मण को हरी सब्जी दान करें और जिनकी आज मैरिज एनिवर्सरी है वो आज एक दूसरे को परफ्यूम गिफ्ट करें तो साल भर सुख और सौभाग्य बढ़ता ही रहेगा। और आइए अब चलते हैं अंकों की रहस्यमयी दुनिया में। मूलांक एक वालों, आज विरोधी आपके व्यक्तित्व के आगे परास्त होंगे। आप अपने करियर को लेकर सजग रहेंगे और सफल भी होंगे। मूलांक दो, आज किसी दूसरे के भरोसे ना बैठे, उचित मेहनत भी करना, उचित मेहनत करना भी जरूरी है। मूलांक तीन, व्यवसाय संबंधी सरकारी मामलों को समय रहते सुलझाना जरूरी है। आपकी आर्थिक स्थिति को खतरा नहीं है। मूलांक चार, आज रुके काम को निपटाने के लिए समय अनुकूल है। परिवार के साथ सामंजस्य बैठाने में आसानी रहेगी। मूलांक पाँच, आज आप प्रॉपर्टी से जुड़े कागजात बनवाने के सिलसिले में भागदौड़ करेंगे। मूलांक छः, आज आप किसी नए विषय पर घर वालों से चर्चा करेंगे। आपके विचारों से घर के सदस्य सहमत होंगे। मूलांक सात, राजनीति के क्षेत्र में आपकी मजबूत छवि बनेगी, ज़्यादा लोगों से आप जुड़ेंगे। मूलांक आठ, आपकी बातों से किसी की भावनाओं को ठेस न पहुंचे, इसका आप खास ख्याल रखेंगे और अपनी कम्युनिकेशन स्किल को बढ़ाएंगे।
मूलांक नौ, आज वर्क फ्रॉम होम कर रहे लोगों का काम अच्छा चलेगा। रोज की अपेक्षा आज ज़्यादा धन लाभ होगा। और अब चर्चा वास्तुशास्त्र की। वास्तुशास्त्र में आज हम बात करेंगे अन्य दिशाओं में जप करने के बारे में। कल हमने चर्चा की थी, सामान्य तौर पर उत्तर या पूर्व दिशा में ही मुंह करके पूजा पाठ या जप किया जाता है, लेकिन कभी-कभी किसी फल विशेष की प्राप्ति के लिए अन्य दिशाओं में भी मुंह करके जप किया जाता है। पश्चिम दिशा की ओर मुंह करके जप करने से धन, वैभव व ऐश्वर्य कामना की पूर्ति होती है। दक्षिण दिशा की ओर मुंह करके जप करने से षट कर्मों की प्राप्ति होती है। उत्तर पश्चिम यानी वायव्य कोण की ओर मुख करके जप करने से शत्रु व विरोधियों पर विजय प्राप्त होती है। दक्षिण पूर्व यानी आग्नेय कोण में मुख करके जप करने से आकर्षण व सौंदर्य की कामना पूरी होती है तथा दक्षिण पश्चिम यानी नैऋत्य कोण में मुख करके जप करने से किसी के दर्शन की कामना पूरी होती है। वास्तुशास्त्र में ये थी चर्चा अलग-अलग दिशाओं में मुंह करके जप करने के बारे में। उम्मीद है कि आप इस वास्तु टिप को अपनाकर फायदा जरूर उठाएंगे। और अब आज के दिन की सबसे विशेष बात, आज चैत्र शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि और शुक्रवार का दिन है। चतुर्थी तिथि आज दोपहर एक बजकर बारह मिनट तक रहेगी। आज चैत्र नवरात्र का चौथा दिन है। आज माता दुर्गा के चौथे स्वरूप माँ कूष्मांडा की उपासना की जाएगी। कूष्मांडा यानी कि कुम्हड़ा। कूष्मांडा एक संस्कृत शब्द है जिसका अर्थ है कुम्हड़ा यानी कि कद्दू यानी कि पेठा, जिसका हम घर में सब्जी के रूप में इस्तेमाल करते हैं। माँ कूष्मांडा को कुम्हड़े की बलि बहुत ही प्रिय है, इसलिए माँ दुर्गा का नाम कूष्मांडा पड़ा। इसके साथ ही देवी माँ की आठ भुजाएं होने के कारण इन्हें अष्टभुजा वाली भी कहा जाता है। इनके सात हाथों में कमंडल, धनुष, बाण, कमल, अमृत से भरा कलश, चक्र और गदा नजर आता है, जबकि आठवें हाथ में जप की माला रहती है। माता का वाहन सिंह है और इनका निवास स्थान सूर्यमंडल के भीतर माना जाता है। तो आज माँ कूष्मांडा की उपासना करना आपके लिए बड़ा ही शुभ फलदायी होगा। आज आपको देवी माँ के इस मंत्र का 21 बार जप करना चाहिए। मंत्र है सुरा संपूर्ण कलशम रुधिराप्लुतमेव च दधाना हस्त पद्माभ्याम कूष्मांडा शुभदास्तु में। आज माँ कूष्मांडा के इस मंत्र का, इस स्तुति का जप करने से आपके परिवार में खुशहाली आएगी और आपकी यश तथा बल में बढ़ोतरी होगी। इसके अलावा आपकी आयु में वृद्धि होगी और आपका स्वास्थ्य भी अच्छा बना रहेगा। तो ये थी चर्चा आज नवरात्र के चौथे दिन माता कूष्मांडा की। और अब बात करते हैं आज माता के उन मंत्रों का जिनका जप करके जीवन में चल रही विभिन्न समस्याओं से छुटकारा पाया जा सकता है।
अपने जीवन में चल रही परेशानियों से जल्द छुटकारा पाने के लिए देवी माँ के इस मंत्र का 108 बार जप करें। दुर्गति नाशिनी त्वम ही दारिद्रादि विनाशिनीम जयंदाम जयदाम धनदाम कूष्मांडे प्रणमाम्यहम। अपनी बौद्धिक क्षमता में बढ़ोतरी के लिए और परीक्षा में अच्छे रिजल्ट के लिए देवी माँ के विद्या प्राप्ति मंत्र का 5 बार जप करना चाहिए। या देवी सर्वभूतेषु बुद्धिरूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु बुद्धिरूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। अपनी इच्छाओं की पूर्ति के लिए आज देवी माँ को मालपुओं का भोग लगाएं और उनके इस मंत्र का 11 बार जप करें। जगन्माता जगत्कर्त्री जगदाधार रूपिणी चराचरेश्वरी कूष्मांडे प्रणमाम्यहम। अपने घर की सुख शांति और समृद्धि बढ़ाने के लिए आज देवी माँ के शांति मंत्र का 21 बार जप करें। मंत्र है या देवी सर्वभूतेषु शांति रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। साथ ही आज गुलाब के फूल में कपूर रखकर माता कूष्मांडा के सामने रखें, फिर माता लक्ष्मी के मंत्र का 6 माला जप करें। मंत्र है ओम श्रीं ह्रीं श्रीं सिद्ध लक्ष्मी नमः। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं सिद्ध लक्ष्मी नमः। शाम के समय फूल में से कपूर लेकर जला दें और फूल माता को चढ़ा रहने दें। इसके अलावा आज नवरात्रि चतुर्थी की शाम को बेल के पेड़ की जड़ पर मिट्टी, इत्र, पत्थर और दही चढ़ाएं और अगले दिन सुबह फिर से मिट्टी, इत्र, पत्थर और दही चढ़ाकर बेल के पेड़ के उत्तर पूर्व दिशा की एक छोटी सी टहनी तोड़कर घर ले आएं। इस टहनी पर रोज 108 बार लक्ष्मी मंत्र पढ़िए और टहनी को नवमी के दिन तिजोरी में रखें। मंत्र इस प्रकार है: ओम श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं सिद्ध लक्ष्म्यै नमः। तो ये थी चर्चा माता कूष्मांडा के निमित्त किए जाने वाले उपायों की। अब आगे बढ़ते हैं और चर्चा करते हैं आज पड़ने वाले योग और नक्षत्र की। आज देर रात दो बजकर बारह मिनट तक सौभाग्य योग रहेगा। ये योग सदा मंगल करने वाला योग है, इसलिए इसे मंगलदायक योग भी कहते हैं। साथ ही नाम के अनुरूप ये भाग्य को बढ़ाने वाला और वैवाहिक जीवन को सुखद बनाने वाला भी है।
साथ ही आज रात बारह बजकर इक्यावन मिनट तक रोहिणी नक्षत्र रहेगा। आकाशमंडल में स्थित 27 नक्षत्रों में से रोहिणी का चौथा स्थान है। इस नक्षत्र के तारों की संख्या पाँच है। रोहिणी शुभ नक्षत्रों की श्रेणी में आता है। इसके स्वामी चंद्रमा हैं। लिहाजा रोहिणी नक्षत्र के दौरान चंद्रदेव की उपासना करना लाभदायक सिद्ध होगा। बता दूं कि रोहिणी नक्षत्र के चारों चरण वृष राशि में ही आते हैं, अतः रोहिणी नक्षत्र की राशि वृष है। इसका प्रतीक चिन्ह बैलगाड़ी को माना जाता है। इसके अलावा रोहिणी नक्षत्र के जातक बहुत ही सुंदर, बड़ी बड़ी आंखों वाले, तेजस्वी, पद प्रतिष्ठा से युक्त, संगीत कला में रुचि रखने वाले और मानसिक रूप से स्वस्थ होते हैं। पेड़ पौधों में इसका संबंध जामुन के पेड़ से बताया गया है। लिहाजा जिन लोगों का जन्म रोहिणी नक्षत्र में हुआ हो, उन लोगों को रोहिणी नक्षत्र के दौरान जामुन के पेड़ की पूजा करनी चाहिए या उसे देखकर नमस्कार करना चाहिए। साथ ही इस बात का विशेष ध्यान रखना चाहिए कि इस दौरान जामुन के पेड़, टहनियों तथा पत्तियों को किसी भी प्रकार का नुकसान नहीं पहुंचे और न ही जामुन के फल या उससे बनी किसी भी चीज़ का सेवन करना चाहिए। ऐसा करने से आपको शुभ फलों की प्राप्ति होगी, साथ ही आपके सुख सौभाग्य में वृद्धि भी होगी। तो ये थी चर्चा सौभाग्य योग और रोहिणी नक्षत्र के बारे में। और अब बात करते हैं वैनायकी श्री गणेश चतुर्थी व्रत की। आप जानते हैं कि प्रत्येक महीने के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि को वैनायकी श्री गणेश चतुर्थी व्रत करने का विधान है। लिहाजा आज वैनायकी श्री गणेश चतुर्थी व्रत किया जाएगा। नवरात्र के दौरान पड़ने के कारण इस चतुर्थी का महत्व और भी अधिक बढ़ गया है। यहाँ एक महत्वपूर्ण बात यह बता दूं कि नवरात्र के दौरान माँ दुर्गा के नौ स्वरूपों के साथ ही विभिन्न शक्तियों या देवी देवताओं की उपासना का भी बड़ा महत्व होता है। लिहाजा आज श्री गणेश भगवान की उपासना करना, उनके मंत्रों का जप करना और उनके निमित्त विशेष उपाय करना आपके लिए बड़ा ही लाभकारी सिद्ध होगा। आज हम आपको विशेष रूप से मंत्र महारणों में दिए गए भगवान गणेश के वक्रतुंड और उच्छिष्ट गणपति मंत्र प्रयोग के बारे में बताएंगे। आज भगवान गणेश की विधि पूर्वक पूजा करने के बाद, बाद श्री गणेश जी के वक्रतुंड मंत्र का पुरस्चरण यानी कि जप करना चाहिए। मंत्र है वक्रतुंडाय हुम, वक्रतुंडाय हुम। और अब बात करते हैं मंत्र प्रयोग की। अगर आप अपनी धन दौलत में वृद्धि करना चाहते हैं तो आज अन्न में घी मिलाकर 108 आहुतियां दें और हर बार आहुति के साथ मंत्र पढ़ें वक्रतुंडाय हुम स्वाहा, वक्रतुंडाय हुम स्वाहा। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि आपको अचानक बड़ा धन लाभ हो जाए, आपकी जमा पूंजी में बढ़ोतरी हो जाए, तो आज आपको नारियल के टुकड़े की एक हज़ार आहुतियाँ देनी चाहिए और वक्रतुंड मंत्र का जप करना चाहिए। मंत्र है वक्रतुंडाय हुम स्वाहा, नारियल का टुकड़ा डालिए। वक्रतुंडाय हुम स्वाहा, नारियल का टुकड़ा डालिए। अगर आपको किसी भी कारणवश आर्थिक तंगी का सामना करना पड़ रहा है तो आज आपको पहले एक हज़ार आठ बार वक्रतुंड मंत्र का जप करना चाहिए। फिर भगवान का ध्यान करते हुए अष्ट द्रव्यों में से किसी एक द्रव्य की एक सौ आठ आहुतियां देनी चाहिए। उन अष्ट द्रव्यों के नाम भी आपको बता दूं: गन्ने का रस, सत्तू, केला, चिवड़ा, तिल, मोदक, नारियल और धान का लावा। आज इस प्रकार वक्रतुंड मंत्र का जप करके किसी एक द्रव्य की आहुति देने से आपको हर तरह की आर्थिक समस्याओं से छुटकारा मिलेगा। जानकारी के लिए आपको बता दूं कि वैसे तो ये उपाय किसी भी पक्ष की चतुर्थी से लेकर उसी पक्ष की अगली चतुर्थी तक किया जाता है। इसमें रोज दस हजार मंत्रों का जप करके अष्ट द्रव्यों में से किसी एक द्रव्य से एक सौ आठ आहुतियां देनी चाहिए। लेकिन जो लोग इतना न कर पाएं वो आज नवरात्र के दौरान केवल एक हज़ार आठ मंत्रों का जप करके किसी एक द्रव्य से एक सौ आठ बार आहुति देकर भी लाभ पा सकते हैं। तो ये थी वक्रतुंड मंत्र प्रयोग की चर्चा। अब बात करेंगे उच्छिष्ट गणपति नवार्ण मंत्र प्रयोग की। मंत्र प्रयोग के लिए सबसे पहले आपको मंत्र सिद्ध करना होगा। इसके लिए आपको आसन, आसन पर बैठकर एक, एक हज़ार आठ बार उच्छिष्ट गणपति नवार्ण मंत्र का आज जप करना चाहिए। आज करेंगे तो आप उसके बड़े निकट पहुंच जाएंगे। वैसे उसका जप एक लाख है, चार लाख करना चाहिए, बहुत चीज़ें हैं। मंत्र नोट करिए, हस्ति पिशाची लिखे स्वाहा, हस्ति पिशाची लिखे स्वाहा। कहते हैं इस मंत्र के जप से ही कुबेर जी निधियों के स्वामी बन गए। लिहाजा ये मंत्र बड़ा ही लाभदायी है। अगर आप एक हज़ार आठ बार इस मंत्र का जप न कर सकें तो एक सौ आठ बार ही जप कर लें। श्री गणेश जी के मंत्रों के जप के लिए लाल चंदन की माला सर्वश्रेष्ठ बताई गई है। लाल चंदन न होने की स्थिति में मूंगा, श्वेत चंदन, स्फटिक या रुद्राक्ष की माला पर भी जप कर सकते हैं। इस प्रकार मंत्र सिद्ध करने के बाद उन आपको उनका क्या प्रयोग करना है ये भी जान लीजिए। अगर आप अपने शत्रुओं से छुटकारा पाना चाहते हैं तो उच्छिष्ट गणपति नवार्ण मंत्र सिद्ध करने के बाद नीम की लकड़ियों से श्री गणेश जी की प्रतिमा बनाकर उसका विधि पूर्वक पूजन करना चाहिए और उसके आगे मंत्र जप करना चाहिए।
अगर आप किसी को अपने वश में करना चाहते हैं तो आज हस्ति पिशाच लिखे स्वाहा मंत्र को सिद्ध करके उस व्यक्ति का ध्यान करके जिसे आप अपने वश में करना चाहते हैं, घी, शहद और शक्कर को लावा में मिलाकर हवन करना चाहिए। अगर आप करियर में अच्छे फल पाना चाहते हैं तो आज आपको उच्छिष्ट गणपति नवार्ण मंत्र सिद्ध करने के बाद कुम्हार के घर से मिट्टी लाकर उससे गणेश जी की मूर्ति बनानी चाहिए और उस मूर्ति को घर के ईशान कोण यानी उत्तर पूर्व दिशा में स्थापित करके उसकी पूजा करनी चाहिए। अगर आप सुख सौभाग्य पाना चाहते हैं और हर प्रकार से अपनी सुरक्षा सुनिश्चित करना चाहते हैं तो आज आपको पहले उच्छिष्ट गणपति नवार्ण मंत्र का 1008 बार या 108 बार जप करना चाहिए। मंत्र है हस्ति पिशाच लिखे स्वाहा, हस्ति पिशाच लिखे स्वाहा। इस प्रकार मंत्र जप के बाद भूर्ज पत्र यानी भोजपत्र पर अनार की कलम से या फिर सादे कागज पर लाल स्याही से उच्छिष्ट गणपति मंत्र को लिखकर उसे ताबीज में डलवाकर अपने गले में धारण करना चाहिए। ये तो थी उच्छिष्ट गणपति नवार्ण मंत्र की चर्चा। अब देखो आगे बढ़ें उसके पहले एक बात बता दें, पान या लड्डू का भोग लगाकर उस उसका प्रसाद खाकर जूठे मुख से ही ये मंत्र जपना चाहिए। इसीलिए इस मंत्र को उच्छिष्ट कहते हैं। और इसमें है हस्ती माने हाथी, पिशाच। अब यहाँ कोई भूत प्रेत पिशाच शब्द नहीं है, ये इस मंत्र का ही हिस्सा है, इसलिए घबराना नहीं चाहिए। हस्ती पिशाच लिखे स्वाहा। स्वाहा का मतलब आहुति नहीं है, ये मंत्र का ही हिस्सा। हस्ती पिशाच लिखे स्वाहा। उम्मीद है कि आप इस बात को अच्छी तरह समझेंगे और समझकर इसको करेंगे, क्योंकि इसके जप से ही कुबेर जी को सारी निधियों का स्वामी बना दिया गया। तो ये थी उच्छिष्ट गणपति नवार्ण मंत्र के प्रयोग की चर्चा। आज चैत्र नवरात्र के चौथे दिन चतुर्थी तिथि को माता कूष्मांडा और भगवान गणेश के निमित्त कौन से उपाय करने हैं, हमने इनकी चर्चा की है। उम्मीद है कि आप इस चर्चा का भरपूर लाभ उठाएंगे। और अब मैं आपको बताऊंगा कि क्या कहता है आपके नाम का पहला अक्षर आपके आज के भविष्य के बारे में। तो अगर आपके नाम का पहला अक्षर है ए, तो आज आप कुछ ऐसी योजनाएं बनाएंगे जो आपको काम के साथ-साथ मानसिक संतुष्टि भी देंगी। बी, आज आपकी नेतृत्व क्षमता आपको लोगों में अच्छा सम्मान दिलाएगी। सी, आज घर के कामों में व्यस्तता के बावजूद आप नए कामों में दिलचस्पी लेंगे। डी, आज दिन की शुरुआत में ही आपको खुशखबरी मिलेगी।
ई, Office का प्रोजेक्ट पूरा होने से बॉस आपसे खुश होंगे। एफ, आज आप अपने खुद के प्रदर्शन से असंतुष्ट हो सकते हैं। जी, चिकित्सा के क्षेत्र में आपको अपनी क्षमताओं पर भरोसा रखना होगा, तभी सफलता मिलेगी। एच, आज आपको मनपसंद नौकरी का ऑफर मिलने से चेहरे पर पूरे दिन खुशी बनी रहेगी। आई, आपका निस्वार्थ व्यवहार आपके परिवार को आपके करीब लाएगा। जे, आप भोजन के साथ साथ भरपूर जल का भी सेवन करें आज के दिन। के, सेहत के लिहाज, सेहत के मामले में आज का दिन अच्छा रहेगा, आप अपने काम बेहतर ढंग से पूरे कर पाएंगे। एल, आज कामकाज की व्यस्तता के बावजूद दोस्तों के साथ मनोरंजन में भी समय बिताने का मौका मिलेगा। एम, आज का दिन ठीक ठाक रहेगा, आपका कोई रिलेटिव आपसे मदद मांगेगा। एन, आज कार्यप्रणाली तथा गोपनीय बातें किसी से शेयर न करें तो अच्छा है। ओ, आज का दिन दोस्तों के साथ मनोरंजन में रहेगा। पी, आज आप जिस किसी भी काम को शुरू करेंगे उसमें आपको फायदा होगा। क्यू, आज का दिन सुख शांति से पूर्ण रहेगा। आर, आज का दिन अच्छे पलों से भरा रहेगा, आपको पॉजिटिव फील होगा। एस, आज का दिन बेहतर रहेगा, आप नौकरी के लिए किसी कंपनी में इंटरव्यू देने जा सकते हैं। टी, आज का पूरा दिन कामकाज में बीतेगा, लेकिन काम पूरा होने पर आपको संतुष्टि भी मिलेगी। यू, आपको लोगों से मिलना जुलना पसंद है, इसलिए आप आज पुराने रिश्तेदार के यहाँ उनसे मिलने जा सकते हैं। वी, आप नौकरी करते हैं तो अपनी ड्यूटी को हल्के में ना लें, अपने काम पर फोकस करें। डब्ल्यू, आप एक दिलचस्प व्यक्ति हैं, इसलिए दोस्तों के समूह में आपका विशेष प्रभाव है। एक्स, आपको अपने व्यवहार को बदलना चाहिए, इससे पारिवारिक जीवन में सौहार्द डेवलप होगा। वाई, आपकी परोपकार की भावना के चलते चलते कभी-कभी लोग आपका गलत फायदा भी उठा लेते हैं। जेड, आपके अच्छे अनुभवों से आज व्यापार करने वाले लोगों को आपके संपर्क से बहुत लाभ हो सकता है। और अब बात आज के तीर्थ की। आज हम आपको कराने जा रहे हैं मनसा देवी मंदिर के दर्शन। माँ का ये मंदिर उत्तराखंड के हरिद्वार में एक पहाड़ी पर स्थित है। मान्यता है कि इस मंदिर में भक्तों की सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं, इसीलिए इस मंदिर का नाम मनसा देवी पड़ा। भक्त माँ के दर्शन के बाद इस मंदिर में मौजूद पेड़ पर मनोकामना का पवित्र धागा भी बांधते हैं। नवरात्र में यहाँ लाखों भक्त दर्शन करने पहुँचते हैं। आप भी कीजिए माँ मनसा के पवित्र दर्शन। और अब बात samudrik shatra की। samudrik shatra में आज हम बात करेंगे होंठ के फड़कने के बारे में।
अन्य अंगों से अलग होंठ का फड़कना हमेशा शुभ होता है, चाहे ऊपर का होंठ हो या नीचे का, दोनों ही शुभ संकेत की ओर इशारा करते हैं। अगर आपका ऊपर का होंठ फड़के तो आपको अपने शत्रुओं से जल्द ही छुटकारा मिल सकता है, और अगर होंठ का निचला हिस्सा फड़के तो आपकी अपने किसी अजीज दोस्त से भी मुलाकात हो सकती है जिससे आप बहुत समय से न मिले हों। यदि दोनों होंठ एक साथ फड़कें तो ये बहुत ही शुभ माना जाता है। इसका मतलब है आपको धन की प्राप्ति होगी और आपके मान सम्मान व प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। samudrik shatra में ये थी चर्चा होठों के फड़कने के बारे में। और अब बात अवॉइड ऑफ द डे की, यानी आज आपको क्या नहीं खाना है। आज 12 अप्रैल चैत्र शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि है। चतुर्थी तिथि में मूली का सेवन करना निषिद्ध है। ये शत्रुओं की वृद्धि कराने वाली होती है। आज दोपहर एक बजकर बारह मिनट तक रहेगी, उसके बाद पंचमी तिथि लग जाएगी जो कि कल दोपहर बारह बजकर पाँच मिनट तक रहेगी। पंचमी तिथि में बेल का सेवन करना निषिद्ध है। ये आपके रुतबे के लिए अच्छा नहीं होता। इस तरह तिथि का समय जानकर आप अपने खाने का शेड्यूल बना सकते हैं। बाकी आप कुछ भी खाइए, पीजिए, मौज कीजिए। और चलते चलते मैं आपको बता दूं कि कल आपका मनोबल बढ़ाने वाली दिशा है दक्षिण, साउथ। और अब वक्त है आज के टिप ऑफ द डे का। आज माता कूष्मांडा की पूजा करें, सारे दिन आपको खुशियां ही खुशियां हासिल होती रहेंगी। और अपना राशिफल जानने के लिए लॉग ऑन करें W W W dot India T V dot in और मुझसे व्यक्तिगत संपर्क करने के लिए फ़ोन करें double nine seven one triple zero two two six. bhavishyavani में फिलहाल इतना ही। नमस्कार।